नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों देख सकते हो आज हमारा बर्ड का चौबीसवां दिन है और body weight की बात करें तो एक किलो एवरेज है, जो कि कम है, जो कि एक ग्यारह सौ ग्राम होना चाहिए था लगभग चौबीस दिन में, लेकिन सौ ग्राम पीछे इसलिए है क्योंकि टेम्परेचर बहुत हाई चल रहा था कुछ दिनों से, पूरा पंद्रह दिनों से अपनी साइड। एक दिन हुआ है बस पानी गिरा है कल, अभी टेम्परेचर नॉर्मल है। जितना भी body weight बैक है पूरा कवर हो जाएगा अभी। एफ सी आर सही है दोस्तों, जितना फीड खाया उसी हिसाब से body weight चल रहा है। तो एफ सी आर मैं निकाल के बता दूंगा किसी एक वीडियो में, इसके बाद वाला वीडियो में, क्योंकि एफ सी आर निकालने के लिए पूरा हिसाब करना पड़ता है, कितना दाना खाया कितना वो क्या। लेकिन दाना जितना खाया एफ सी आर ठीक है, क्योंकि अपने को पता है कि हम कितना बना रहे हैं एवरेज के, तो उस हिसाब से ठीक है। बाकी पोल्ट्री का रेट की बात करें तो अभी भयानक रेट है अभी अपने साइड में तो एक सौ छियालीस रुपये रेट है अभी छत्तीसगढ़ में, रायपुर में। इस रेट से अगर कोई पोल्ट्री सेलिंग करता है तो उसको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो देखते हैं अपने अपने टाइम में क्या रेट रहता है। तो चांस तो नहीं है रेट कम होने का, क्योंकि चिक्स का रेट बहुत हाई है। जो फार्मर पंद्रह हज़ार पोल्ट्री पालते थे वो बारह तेरह से छोड़ रहा है, मतलब कम छोड़ रहा है, कम क्वान्टिटी में, जिससे क्या पोल्ट्री का जो मतलब कमी रहेगा, जिससे रेट बना रहेगा, ऐसा लग रहा है मेरे को। बाकी रेट का तो पता नहीं क्या होगा, कुछ भी हो सकता है। तो अपने टाइम में आने से बताऊंगा क्या रेट चल रहा है। बाकी यार कुछ दिन तो बचा है, पंद्रह दिन बचा है, पंद्रह सोलह दिन, दिन, दिन के बाद तो लिफ्टिंग हो ही जाएगा। उस टाइम रहेगा गणेश चतुर्थी, देखते हैं रेट क्या रहता है। लेकिन गणेश चतुर्थी में रेट डाउन नहीं होता है, मैं चार साल के तजुर्बे में देखा हूँ, रेट कम नहीं होता है गणेश चतुर्थी में। तो देखते हैं इस साल क्या होता है, क्योंकि इस साल पूरा उलट पुलट गया पूरा पोल्ट्री। जिस टाइम रेट नहीं रहना चाहिए उस टाइम डेढ़ सौ हो रहा है, जिस टाइम होना चाहिए उस टाइम कम रह रहा है। देखते हैं क्या होता है, तो आप मेरे साथ बने रहिएगा तब मैं बताऊंगा। बाकी आज से मैं फिनिशर मतलब स्टार्ट करूंगा, तो फिनिशर का वीडियो कल आएगा आपको, क्या कॉस्ट आ रहा है फिनिशर फीड का। तो अगर उसको भी देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। कल की डेट में मैं फिनिशर का वीडियो अपलोड करूंगा, क्योंकि इन लोगों का स्टार्टर खत्म हो चुका है, अब बारी है फिनिशर का, तो उसको कल अपलोड कर दूंगा मैं चैनल पे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।